हेलो फ्रेंड, तो आपके सामने लेकर आ गए हैं mathematics subject GTU Gujarat technological university के ये सब्जेक्ट है। फर्स्ट ईयर वाले के लिए खास करके मैं ये फर्स्ट ईयर वाले के लिए लेकर आया हूँ कि ताकि उनका जो हार्ड सब्जेक्ट होता है जैसे मैथमेटिक्स जिसमें ज़्यादा मैक्सिमम फेल होते हैं, ऐसे सब्जेक्ट को मैं लेकर आया हूँ। हालाँकि उनके आ, जो आ, कैसे सिलेबस डाउनलोड करना है इसके प्रीवियस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन करके तो बता दिया है, लेकिन साथ में मैं आ, एक सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहा हूँ और आप लोग का अगर सपोर्ट रहेगा तो जो अदर सब्जेक्ट है जैसे कि फिजिक्स है, ठीक है, किसी किसी में इंजीनियरिंग ड्राइंग है, तो ऐसे जो सब्जेक्ट है ना इन सभी को भी वन बाय वन करके देखेंगे। लेकिन जब आप सभी का सहयोग रहेगा, आप सभी अगर हमारा साथ देंगे तो ये पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। तो आप सभी से एक्सपेक्टेशन ये है कि आप हमें साथ दीजिएगा और ये हम अच्छे से इसको कंप्लीट करेंगे। तो जैसे कि मैंने आप लोग को बोला कि मैथमेटिक्स हम स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख भी सकते हो कि एक मिनट, यहाँ पर जो सब्जेक्ट है ये मैथमेटिक्स, उसको मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा पहले तो इंडेक्स बता देता हूँ कि क्या क्या इसमें हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इंडेक्स हालाँकि मैंने सब्जेक्ट ओवरव्यू में प्रीवियस वाले वीडियो में बताया भी था, लेकिन फिर भी यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है। जैसे कि पहला जो यूनिट है ना उसका नाम है डिटर्मिनेट एंड फंक्शंस, ठीक है। हालाँकि उसमें भी मैंने बताया था, लेकिन यहाँ पर भी मैं बता देता हूँ, डिटर्मिनेंट एंड फंक्शन, ठीक है। अच्छा, ये जो फंक्शन के साथ साथ लॉगरिथम भी दिया हुआ है, ठीक है। डिटर्मिनेंट एंड फंक्शंस डिटेल में पढ़ेंगे आराम से और बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे, थोड़ा थोड़ा आराम करके पढ़ेंगे कि ताकि आपको अच्छे से समझ में भी आ जाए, ठीक है। जब ज्यादा लोगों का कमेंट आएगा ना तो मैं इसको लाइव भी आ, आ सकता हूँ। अभी फिलहाल तो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, देखिए टाइम ग्यारह बजने वाला है, ठीक है। तो ये जो मार्क्स कवर करता है ना वो है सोलह मार्क्स का कवर करता है। सोलह मार्क्स ये आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम में जो सेवेंटी मार्क्स आता है उसमें से ये सोलह मार्क्स कवर करता है, ठीक है। ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा जो चैप्टर है उसका नाम है ट्रिग्नोमेट्री। बहुत लोग को ट्रिग्नोमेट्री में दिक्कत होता है, लेकिन मैं यहाँ पर इसको जब पढ़ाऊंगा ना तो आपको कोई भी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा, बस आपको पेशेंस बना के वीडियोज को देखते रहना है, ठीक है। ये जो कवर कर रहा है वो है फोर्टीन मार्क्स, ठीक है, फोर्टीन मार्क्स कवर कर रहा है। वही अगर मैं बात करूं चैप्टर नंबर थ्री का, तो चैप्टर नंबर थ्री का नाम है वेक्टर्स। बहुत इजी है, बस आप लोग पेशेंस रख के अगर रोजाना एक वीडियोज भी देखते हो ना तो गारंटेड है कि आप अच्छे मार्क्स गेन कर पाओगे, ठीक है। एक ही वीडियो देखो, ठीक है, और अच्छे मार्क्स कवर कर सकते हो। जैसे ये भी है फोर्टीन मार्क्स का, ठीक है, ये भी कितने मार्क्स का है, फोर्टीन मार्क्स का।
अगर मैं चैप्टर नंबर फोर या यूनिट नंबर फोर की बात करूँ तो वो है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। बहुत लोग को हार्ड लगता है, लेकिन मैं आपको इतनी आसानी तरीके से बताऊँगा कि आपको वो हार्ड नहीं लगेगा, ठीक है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और लेकर आया मैं पांचवा जो यूनिट, उसका नाम है लिमिट। इतना ही चैप्टर है, ठीक है। देखिए कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री भी आपका 14 मार्क्स कवर कर रहा है, लिमिट जो है वो 12 मार्क्स कवर कर रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे बोलूँ ना कि कोई भी दो चैप्टर को अगर आप अच्छे से प्रिपेयर करते ना, कोई भी दो चैप्टर, तो पासिंग मार्क तो आप ला सकते हो, लेकिन बेहतर तरीके से प्रिपेयर करोगे तभी ना, ठीक है। इसलिए कम से कम तो तीन आपको अच्छे से आना चाहिए। तीन चैप्टर कोई भी पकड़ लो और बहुत अच्छे से सीख लो, गारंटेड है। मैं तो ये पूरे के पूरे पाँच यूनिट कंप्लीट कराने वाला हूँ। आप पेशेंस रख के मेरे साथ बने रहेंगे तो पूरे के पूरे टॉपिक को मैं एक्सप्लेन कर दूँगा। जैसे कि नेक्स्ट मैं लेकर आने वाला हूँ, जो हमारे पास आ, आ, पहला जो चैप्टर है, पहला चैप्टर बोलो यूनिट बोलो, मैं यहाँ पे अभी चैप्टर ही लिख रहा हूँ, चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है डिटर्मिनेट डिटर्मिनेंट एंड फंक्शंस, ठीक है। ये चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूँ। फंक्शंस भी है, लॉगरिथम भी है, तो ये तो मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, फंक्शंस, लॉगरिथम, ठीक है। सबसे पहले हम सीखने वाले हैं ना डिटर्मिनेट, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँगा तो सबसे पहला जो सीखने वाले हम हैं वो है डिटर्मिनेट। मैं डिटर्मिनेट की बात करने वाला हूँ, ठीक है। अब देखिए डिटर्मिनेट स्टेप बाय स्टेप हम यहाँ पे सीखेंगे। सबसे पहले ना डिटर्मिनेट क्यों फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। डिटर्मिनेट एक्चुअली जरूरत होता है, आ, जैसे कि आप आ, मतलब टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन पढ़े होंगे, तो वो डिटर्मिनेट की हेल्प से, मैट्रिक्स की हेल्प से वो सॉल्व होता है, ठीक है। एक मेथड भी है, जैसे आपने क्लास टेंथ में आपने एलिमिनेशन मेथड पढ़ा, ग्राफिकल मेथड पढ़ा, सब्स्टिट्यूशन मेथड पढ़ा, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड पढ़ा, तो उसी से डिनोट करता हुआ ये सब्जेक्ट है, ठीक है। लेकिन डिटर्मिनेट आगे जाके अगर आपको मैट्रिक्स पढ़ने के लिए आएगा तो उसमें ये डिटर्मिनेट बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। तो डिटर्मिनेट से रिलेटेड मैं आज आपको सेकेंड ऑर्डर, ठीक है, सेकेंड ऑर्डर को सॉल्व करना, डिटर्मिनेट फाइंड आउट करना हम सीखेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ पहला, ठीक है, सेकेंड ऑर्डर, ठीक है, सेकेंड ऑर्डर। सेकेंड ऑर्डर किसको बोलते हैं वो भी मैं यहाँ पे समझा देता हूँ कि ताकि आपको आइडिया मिल जाए। जैसे आपके सामने ऐसे कोई नंबर दिया हो, ठीक है, यहाँ पर ए हो, यहाँ बी है, यहाँ सी है, यहाँ डी है, इस तरीके का देखिए दो ला, खड़ी लाइन के बीचों बीच में ए बी सी डी है, ठीक है। अगर इसका डिटर्मिनेट पता करना है, ठीक है, इसका डिटर्मिनेट पता करना है तो सिंपल सा देखिए ये वाला का मल्टीप्लीकेशन, देखिए क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, पहले ए इंटू डी का मल्टीपल करोगे, मल्टीपल है हाँ ए डी ए डी लिखा मतलब ए का डी से मल्टीपल, और फिर माइनस रूल्स में ही आता है, फिर ये जो बी सी है इसका मल्टीपल, और जो भी वैल्यू होगी ये लिख दोगे इसको सॉल्व करके तो आपका ये डिटर्मिनेट निकल जाता है। बहुत ही सिंपल है, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। अब इसमें अलग अलग क्राइटेरिया हैं, अलग अलग चीजें हैं जो वन बाय वन करके हम क्वेश्चन में सॉल्व करेंगे, लेकिन इसके पहले आपको थोड़ा सा ये समझना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर ये जो ये जो ए है ना, इसको बोलते हैं, देखो ये पहला रो है, इसको पहला रो बोलते हैं, और ये दूसरा रो है, ठीक है। इसमें ये पहला कॉलम है, ये दूसरा कॉलम है, ठीक है। अब देखिए पहला रो और पहला कॉलम जब इसको लिखा जाता है ना, हालाँकि ये मैट्रिक्स में काम आता है, लेकिन फिर भी यहाँ पे जानते रहिए। जैसे मैं ए की बात कर रहा हूँ ना, एक्चुअली इसको इंडिकेट करने के लिए ए वन वन बोलते हैं, ठीक है। अगर मैं सी की बात करूँ तो सी को अगर बोला जाएगा, सी को तो उसको बोला जाएगा आ, एक मिनट, अगर मैं सी की बात करूँ ना, सी की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, तो उसको देखिए दूसरे रो में है, पहले तो दूसरे ये रो में है और पहला कॉलम है, ठीक है। वैसे अगर बी की मैं बात करूँ ना तो पहला रो है और दूसरा कॉलम है। वैसे अगर डी की मैं बात करूँ तो ये दूसरा रो और दूसरा कॉलम है। मतलब हम जब भी बताते हैं किसी को भी तो आर इंटू कॉलम में बताते हैं, मतलब आर सी हम लिखते हैं, ठीक है, रो इंटू कॉलम में लिखते हैं, ठीक है, आर इंटू सी में लिखते हैं। तो अलग अलग मैं एग्जाम्पल के तरीके से मैं यहाँ पे समझाने वाला हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर एक ले लेता हूँ एग्जाम्पल, ठीक है, एग्जाम्पल ले लेता हूँ, उसके डिटर्मिनेट कैसे फाइंड आउट करना वो मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे एक क्वेश्चन है, ठीक है, हालाँकि आपके आ, ये जून 2016 में ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ था। जैसे ये क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे टू है, यहाँ पर माइनस थ्री है, यहाँ पर फाइव है और यहाँ पर फोर है, ठीक है। अब इसके डिटर्मिनेट पता करना है, क्या पता करना है, डिटर्मिनेट। तो मैंने आपको बोला था ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना, टू फोर जा एट, ये आ गया, और माइनस रूल्स में होता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए फाइव और माइनस थ्री का मल्टीप्लीकेशन, देखिए फाइव और माइनस थ्री प्लस माइनस का मल्टीप्लीकेशन माइनस होता है, ठीक है, वो माइनस लिख दोगे और फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया। अब यहाँ पर देखिए ये एट तो है ही है, देखिए ये माइनस और ये माइनस मल्टीप्लीकेशन होगा तो प्लस हो गया, और ये आ गया फिफ्टीन। अब फिफ्टीन और एट को ऐड कर देंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, क्या हो जाएगा ये ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। तो ये हमारा इस तरीके से डिटर्मिनेट निकल के आ जाता है। क्लियर, ये आपको आइडिया मिल गया होगा, ठीक है। और भी कई सारे एग्जाम्पल करेंगे, देखिए एक एग्जाम्पल से हमारा नहीं हो जाता है, कई सारे हम एग्जाम्पल करने वाले हैं, ठीक है। अब चलिए मैं एक और एग्जाम्पल ले लेता हूँ, ठीक है। जैसे कि मैं दूसरा एग्जाम्पल ले लेता हूँ।
यहाँ पे दूसरा एग्जांपल दूसरा एग्जांपल मैं जैसे कि कुछ और डिफरेंट ले लेता हूँ, जैसे कि दिया हुआ x माइनस वन यहाँ पे दिया है x, यहाँ पे भी दिया है x और यहाँ पे है x प्लस वन। अब आपके सामने ये क्वेश्चन है, ठीक है? अब इसके डिटर्मिनेंट पता करने हैं तो डिटर्मिनेंट कैसे पता करेंगे? देखिए मैं पहले इसका इसके साथ मल्टीप्लीकेशन, तो देखिए यहाँ पर x माइनस वन का मल्टीप्लीकेशन x प्लस वन के साथ कर रहे हैं, ठीक है? और फिर रूल्स में माइनस होता है, फिर इसका मल्टीप्लीकेशन करेंगे। देखिए ये x x का तो क्या हो जाएगा, x स्क्वायर हो गया। देखिए x और x x का मल्टीप्लीकेशन होता है तो x स्क्वायर हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए आइडेंटिटी आपको याद होगा तो ठीक है, नहीं तो याद नहीं होगा तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ। जैसे अगर कोई हो a प्लस बी हो और a माइनस बी का मल्टीप्लीकेशन हो तो वो हो जाता है a square minus b square. वैसे ही आइडेंटिटी यहाँ पे है, देखिए a माइनस बी और a प्लस बी, पहला और दूसरा जो देख रहे हो सेम है, एक बार एक बार बीच में प्लस है, एक बार बीच में माइनस है, तो उसमें क्या हो जाता है, पहले वाले का स्क्वायर माइनस दूसरे वाले का स्क्वायर, ये तो सिर्फ इसका हो गया, और यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर दिया था। अब यहाँ पे देखिए ये एक्स स्क्वायर प्लस में है, ये एक्स स्क्वायर माइनस में है, तो ये कट करके जीरो हो जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए वन का जब स्क्वायर करेंगे तो वन होगा, यहाँ पे वैल्यू माइनस थी तो माइनस एन वन जो है उसका आंसर हो जाएगा। इस तरीके के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। सिंपल सिंपल छोटे छोटे क्वेश्चंस लेके मैं यहाँ पर बताते रहूंगा। अच्छा, तीसरा एग्जाम्पल कर लेते हैं, एक तीसरे नंबर का एग्जाम्पल कर लेते हैं। जैसे ऐसे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, क्या दिया हुआ, फाइव प्लस रूट थ्री, ठीक है। यहाँ पे दिया है थ्री माइनस रूट फाइव, यहाँ पे दिया हुआ है थ्री प्लस रूट फाइव, और यहाँ पर एक मिनट, ये एक अलग ही हो गया, ठीक है। और दूसरा यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख सकते हो five minus root three, five minus root three. मैं स्लो में बता रहा हूं, लेकिन अगर आप चाहें तो इसको स्पीड में रख के और आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। पहले क्या करते हैं, आपको पता है कि इसका इसके साथ मल्टीप्लीकेशन करते हैं। देखिए सिंपल सा मैं जो एरो बता रहा हूं ना, इसका और इसके साथ मल्टीप्लीकेशन कर दीजिएगा। देखिए ये है five plus root three, bracket में ही रखना मल्टीप्लीकेशन। अब ये है five minus root three, minus rules में ही है, ठीक है, मैंने पहले ही बताया। फिर बाद में इनका मल्टीप्लीकेशन करना, ये वाला एक है थ्री रूट फाइव, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ थ्री प्लस रूट फाइव का मल्टीप्लीकेशन है थ्री माइनस रूट फाइव का, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आगे, देखिए ये भी आइडेंटिटी वही है जो ऊपर मैंने यहाँ पर बताया ना, जो मैंने यहाँ पर ऊपर बताया वही आइडेंटिटी यहाँ पर भी है। ए प्लस बी और ए माइनस बी है, तो पहले वाले का स्क्वायर माइनस दूसरे वाले का स्क्वायर, ठीक है।
ये तो हो गया। अब यहाँ पर ध्यान देना, इसको बड़े वाले ब्रैकेट में ऐसा रखो, क्योंकि यहाँ पे बीच में माइनस है। यहाँ पर भी इसको बड़े वाले ब्रैकेट में रखो। इसमें भी पहले वाले का स्क्वायर माइनस दूसरे वाले का स्क्वायर। क्लियर? इस तरीके से लिख लो। अब यहाँ पे ध्यान देना, देखो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो गया और रूट थ्री का स्क्वायर जब हो ना तो ये रूट हट जाता है। जब रूट का स्क्वायर होता है ना तो रूट हट जाता है, बच जाता थ्री। माइनस यहाँ पे था, थ्री हो गया। यहाँ माइनस रूल्स में, यहाँ पर भी देखिए थ्री का स्क्वायर हो गया नाइन और यहाँ देखिए माइनस तो है ही है, रूट फाइव का रूट हट जाएगा, स्क्वायर लगा है तो सिर्फ़ हो जाएगा फाइव। वन बाई वन जैसे बता रहा हूँ एकदम वैसे लिखिए। देखिए ट्वेंटी फाइव माइनस थ्री हो जाएगा ट्वेंटी टू और यहाँ माइनस है, नाइन माइनस फाइव करेंगे तो फोर हो जाता है। अब ट्वेंटी टू माइनस फोर करेंगे तो आपका वैल्यू आ जाता है एटीन। तो इस तरीके से छोटे छोटे क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे कि ताकि हमारे जो कंफ्यूजन है ना वो दूर हो सके, ठीक है। वन बाय वन करते रहेंगे, एक एक छोटे छोटे क्वेश्चंस को भी करेंगे कि ताकि आपको कोई भी किसी प्रकार का कंफ्यूजन न रहे। छोटा हो बड़ा हो, हर तरीके के क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए एक दो और क्वेश्चंस कर लेते हैं। हालाँकि ये जो आ, आपके सामने है ये एक pdf भी बन जाएगा, ठीक है, या पीपीटी के फॉर्म में बन जाएगा। अगर आपको जरूरत होगा तो आप कमेंट करना, ये भी आपको मैं प्रोवाइड कर दूँगा, जो आपको ये सोल्यूशन दिख रहा है उसका भी, ठीक है। नेक्स्ट जो आपके सामने क्वेश्चन ला रहा हूं, एक और बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है, चौथा नंबर का क्वेश्चन, और वो क्या है, देखिए साइन थीटा यहाँ पे दिया है माइनस कॉस थीटा, फिर यहाँ पे दिया हुआ है कॉस थीटा और यहाँ पे दिया हुआ है साइन थीटा, ठीक है। ये है क्वेश्चन। अब इसका डिटर्मिनेंट आपको पता करना है, ठीक है। तो मैंने बताया था ये सिंपल सा इसका मल्टीप्लीकेशन, देखो sine theta sine theta same का मल्टीप्लीकेशन होता है तो साइन स्क्वायर थीटा हो जाता है और ये माइनस रूल्स में होता है। फिर देखिए कॉस प्लस में है, ये कॉस माइनस में, मल्टीप्लीकेशन है, तो देखिए प्लस माइनस का मल्टीप्लीकेशन माइनस हो जाएगा और कॉस थीटा कॉस थीटा का क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा। अब ये माइनस में ये ब्रैकेट क्यों लगाया है, क्योंकि ये ऑलरेडी माइनस था और इसकी मल्टीप्लीकेशन भी माइनस में आ रही है, इसलिए ब्रैकेट में लगाना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे देखिए ये तो वैल्यू हो गया आपका साइन स्क्वायर थीटा। अब देखिए ये माइनस और ये माइनस मल्टीप्लीकेशन होगा ना तो प्लस हो जाता है, ठीक है। अगर नहीं आइडिया है तो ये भी आइडिया समझते जाइए। देखिए एक एक छोटे छोटे टॉपिक मैं समझा रहा हूँ ना, तो उसमें छोटी छोटी बातों को पकड़ के रखने का कि सर ने मल्टीप्लीकेशन में बताया कि माइनस माइनस का मल्टीप्लीकेशन प्लस हो जाता है तो प्लस लिख दिया।
अब ये cos square theta cos square theta, छोटी छोटी बातों को नोट डाउन करके रखो और याद रखने की कोशिश करो। हालाँकि थोड़े छोटे छोटे याद रखोगे ना तो याद रह जाएगा। जैसे देखो साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा, इन दोनों देखो ये भी एक आइडेंटिटी है, क्लास टेंथ में आपने पढ़ा होगा कि sine square theta plus cos square theta, मतलब ये थीटा जो है बराबर है तो साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर की जो वैल्यू हो जाती है वो हो जाती है वन, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया। तो अभी चार क्वेश्चंस मैंने बताए हैं, ठीक है। और चलिए एक और क्वेश्चंस मैं यहाँ पे करा देता हूँ, पाँच क्वेश्चंस करा देते हैं, ठीक है। इस वीडियो में पाँच क्वेश्चंस मैं करा रहा हूँ, ठीक है। आगे भी मैं क्वेश्चंस कराते रहूँगा, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चंस देखिए आपके सामने दिया हुआ है, e raise to power two x है और यहाँ पर है e raise to power x, यहाँ पर है वन और यहाँ पर है e raise to power minus x. ये आपके सामने क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। अब इसकी डिटर्मिनेंट मुझे फाइंड आउट करनी है, तो मैंने आपको बताया सबसे पहले क्या करोगे, इसका मल्टीप्लीकेशन करोगे, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन करोगे। देखिए पहला है e पे टू एक्स पावर और मल्टीप्लीकेशन और डॉट भी लगा सकते हो, और ये इस पे है e पे माइनस एक्स पावर, फिर माइनस साइन होता ही है, फिर इसका मल्टीप्लाई वन का किसी में भी करोगे तो वही वैल्यू हो जाता है e raise to power x. Clear. अब यहाँ पे देखिए जब बेस सेम हो और मल्टीप्लीकेशन में हो तो पावर ऐड हो जाता है, तो e पे two x minus x, add मतलब देखिए जो सम दिया हो, जैसे ये प्लस ये करेंगे तो प्लस माइनस माइनस ही हो जाएगा, और यहाँ minus e raise to power x है। अब यहाँ पे देखिए टू एक्स में से वन एक्स माइनस हो जाएगा तो सिर्फ एक्स बचेगा, पावर में हाँ एक्स बच गया, और यहाँ पे भी e raise to power x है। अब देखिए सेम वैल्यू से सेम वैल्यू माइनस करते हैं ना तो आ जाता है वो जीरो। तो इस तरीके के क्वेश्चन जब भी आएँगे तो ऐसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। और ऐसे ही बेहतरीन क्वेश्चंस मैं आपके सामने लाते रहूँगा कि ताकि आपका बेहतर से बेहतर क्वेश्चन सॉल्यूशन मिल सके, ठीक है। मैं प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा कि आपको बेहतर रिजल्ट मिले, ठीक है। आप पेशेंस रख के इसको देखते जाएँगे ना तो आपको बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। तो देखते जाइए और अपने आप को बेस्ट बनाते जाइए। So thank you for watching this video.